राधे राधे। कार्तिक मास की सारी कहानियां एक साथ। गणेश जी की कहानी। एक बुढ़िया थी, वह हर रोज मिट्टी के गणेश जी की पूजा करती थी। रोज बनाए रोज गणेश जी गल जाएं। सामने ही एक सेठ का मकान बन रहा था। वह बोली, भाई मुझे पत्थर का गणेश गढ़ के दे दो। मिस्त्री बोले, जितने में हम तेरे पत्थर का गणेश गढ़ेंगे उतने में हम अपनी दीवार न छीनेंगे। बुढ़िया माई बोली, राम करे तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। अब उनकी दीवार टेढ़ी हो गई। शाम को सेठ आया, उसने कहा, आज कुछ भी काम नहीं किया। वो कहने लगे, एक बुढ़िया आई थी, वो कह रही थी मेरा पत्थर का गणेश गढ़ दो, हमने मना कर दिया। उसने कहा, राम करे तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। सेठ ने बुढ़िया को बुलवाया। सेठ ने कहा, हम तेरा सोने का गणेश गढ़वा देंगे, तू हमारी दीवार सीधी कर दे। सेठ ने बुढ़िया को सोने का गणेश गढ़वा दिया। सेठ की दीवार सीधी हो गई। हे गणेश जी महाराज, जैसे सेठ की दीवार सीधी करी वैसी सबकी करें। जय गणेश जी महाराज जी।
Kartik ki kahani. एक बुढ़िया थी, वह कार्तिक नहाने को जाने लगी। तब उसके बेटे ने अपनी पत्नी से कहा, माँ के ती-, लिए तीस लड्डू बना दो और कुछ खाने का सामान भी बांध दो ताकि पूजा पाठ करके माँ कुछ खा पी सके। तब बहू ने जल भूनकर तीस लड्डू बना दिए और बुढ़िया कार्तिक नहाने चली गई। नदी किनारे कुटिया बनाकर रहने लगी। बुढ़िया रोज सुबह उठकर नहा धोकर पूजा पाठ करके जब लड्डू खाने बैठती तब हनुमान जी बंदर बनकर उसके सामने प्रकट होते। तब बुढ़िया खुश होकर बंदर को लड्डू खिला देती। इस प्रकार वह रोज आकर बुढ़िया के लड्डू खा जाता। कार्तिक महीना समाप्त होने पर हनुमान जी प्रकट हुए और बुढ़िया की कुटिया महल बन गई। उस महल में धन दौलत व अन्न के भंडार भर गए। बुढ़िया निरोगी हो गई और बहुत धूमधाम से वह अपने बेटे के पास धन दौलत लेकर गई। तब वह बहू कहने लगी, कार-, अगले कार्तिक में भी अपनी माँ को नहलाऊंगी। कार्तिक का महीना आया, उसने खूब सारा घी और मेवा डालकर लड्डू बनाए और अपनी माँ को तीस लड्डू बांध दिए और माँ कार्तिक नहाने गई। रोज सुबह उठकर लड्डू खाने बैठ जाती। तब हनुमान जी बंदर बनकर उसके सामने आते तो वह पत्थर मारकर कहती, मेरा पेट नहीं भरा, तुम्हें कहाँ से दूं। इस प्रकार वह रोज सुबह सुबह खाने बैठ जाती थी। कार्तिक के समाप्त होने पर हनुमान जी प्रकट हुए और उसकी कुटिया कचरे के ढेर में बदल गई और बुढ़िया डुक्कर बन गई। उसकी बेटी अपने पति से कहने लगी, कार्तिक महीना समाप्त हो गया है, मेरी माँ को बैंड बाजे के साथ धूमधाम से लेकर आओ। जब वह अपनी सास को लेने नदी किनारे गया तब देखता है ना तो वहां सास है ना ही कुटिया। कुटिया की जगह कचरे का ढेर है। उस ढेर पर बुढ़िया डुक्कर बनकर घूम रही है। तब हनुमान जी प्रकट होते हैं और कहते हैं, बेटा तुम्हारी माँ ने सबसे कार्तिक नहाया था, पूजा पाठ करी थी, इसलिए तुम्हारी माँ पर कार्तिक देवता बरसे और बुढ़िया पापी मन से यहाँ रहती थी। इसने कार्तिक महीने में बेटी के घर का अन्न खाया।
इसलिए कार्तिक देवता इस पर रुष्ट हो गए और यह डुक्कर बन गई। कार्तिक देवता जैसे माँ पर बरसे वैसे सब पर बरसे, और जैसे सासू पर बरसे वैसे किसी पर ना बरसे। बोलिए राई ठाकुर राई दामोदर कार्तिक नारायण महाराज की जय। तुलसी जी की कहानी। कार्तिक के महीने में सब कोई तुलसी माता को सींचने जाती, सब कोई तो सींच के आ जाती, लेकिन एक बुढ़िया माई आती जो तुलसा माता से रोजाना कहती, तुलसा माता सत की दाता, मैं बिड़ला सींचूं तेरा, तू कर निस्तारा मेरा। तुलसी माता अड़ुआ दे, लड़ुआ दे, गड़ुआ दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा घास दे, बेकुंठा का वास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काट दे, झालर की झनकार दे, साईं का राज दे, दाल भात का जिम्मन दे, ग्यारस का दिन दे, कृष्ण का कंधा दे। इतनी बात सुनकर तुलसी माता सूखने लगी। भगवान ने पूछा, तुम्हारे पास तो इतनी औरतें आती हैं, तुम्हें तरह तरह के पकवान खिलाती हैं, तो भी तुम कैसे सूखने लगी हो? तुलसी माता ने कहा, एक बुढ़िया माई आती है जो रोजाना इतनी बात कहकर जाती है, मैं और तो सब कुछ दे दूंगी, पर आप कृष्ण का कंधा कहाँ से दूंगी। थोड़ी दिन बाद बुढ़िया माई मर गई। सब कोई उसको उठाने लगे, पर वह इतनी भारी हो गई कि उठी नहीं। सब कोई कहने लगे, पाप घाट की माला फेरती थी जिससे इतनी भारी हो गई। भगवान बूढ़े ब्राह्मण का रूप धर के आए। सबसे पूछने लगे, इतनी भीड़ क्यों हो रही है? सब बोले, एक बुढ़िया मर गई है, पापी नहीं थी इसलिए किसी से नहीं उठती। जब भगवान बोले, इसके कान में मुझे एक बात कहने दो तो ये उठ जाएगी। सबने कहा कि तू भी मन की निकाल ले। भगवान ने जाकर उसके कान में कहा, बुढ़िया माई तू बिड़ला सिंचे मेरा, मैं करूँ निस्तारा तेरा। बुढ़िया माई अड़ुआ ले, गड़ुआ ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा घास ले, बैकुंठा का वास ले, चटक की चाल ले, पटक की मौत ले, चंदन का काठ ले, झालर की झनकार ले, साईं का राज ले, दाल भात का जिम्मन ले, कृष्ण का कांधा ले। इतना सुनते ही बुढ़िया माई हल्की हो गई। भगवान कांधे पर ले गए, उसकी मुक्ति हो गई। हे तुलसी माता, जैसी बुढ़िया की मुक्ति करी वैसी सबकी करें। बोलो जय तुलसी माता। वारी की कहानी। एक बुढ़िया थी, उसने अपनी बहू से कहा, तू दूध दही बेचकर आ। वह बेचने गई तो रास्ते में देखा औरतें पीपल पथवारी सींच रही थी। उनको सींचता देखकर बहू ने पूछा, तुम क्या कर रही हो? औरतें बोली, हम पीपल पथवारी सींच रही हैं, इससे अन्न और धन होता है, बारह वर्ष का बिछड़ा हुआ पति मिल जाता है। बहू बोली, यदि ऐसी बात है तो तुम तो पानी से सींचती हो, मैं तो दूध से सींचूंगी। गुजरी रोजाना दूध दही बेचने नहीं जाती, वह रोजाना दूध तो पीपल में और दही पथवारी में सींच जाती।
सास दूध दही का दाम मांगती तो कह देती, महीना पूरा हो जाने पर दूंगी। कार्तिक का महीना पूरा हो गया। पूर्णिमा के दिन बहू पीपल पथवारी के पास जाकर बैठ गई। पथवारी ने पूछा, तू मेरे पास क्यों बैठी है? बहू बोली, सास दूध दही का दाम मांगेगी तो मैं क्या दूंगी? पीपल पथवारी बोली, मेरे पास क्या दाम रखा है, ये पान और धतूरा है, इसको ले जा। बहू ने वही ले जाकर कोठरी में रख दिया और डर के मारे कपड़ा ओढ़कर सो गई। सासू बोली, बहू पैसे ला। बहू बोली, कोठरी में रखे हैं। सासू ने कोठरी खोलकर देखा तो हीरे मोती जगमगा रहे थे। सासू बोली, बहू इतना धन कहाँ से लाई? बहू ने आकर देखा तो सच्चे ही धन का भरा भंडार था। बहू ने सास को सारी बात बता दी। सास ने कहा, अब की कार्तिक मैं भी सींचूंगी। कार्तिक आया, सास दूध दही तो बेच आती और हांडी धोकर पीपल पथवारी में डाल देती। आकर बहू से कहती, मेरे से दाम मांग। बहू कहती, सासू जी कोई बहू भी सासू से दाम मांगे है कि? पर सासू कहती, तू मांग। बहू बोली, सासू जी पैसे लाओ। तो वह पीपल पथवारी के पास जाकर बैठ जाती। एक दिन पीपल पथवारी को बोली कि हे भगवान, मेरी बहू ने पैसे मांगे, मैं कहाँ से दूं? पीपल पथवारी ने सास को भी वही पान धतूरा बटिंडा दे दिया। उसने ले जाकर कोठरी में रख दिया। बहू ने खोलकर देखा तो उसमें कीड़े मकोड़े बिलबिला रहे हैं। बहू ने कहा, सासू जी ये क्या है? सास ने आकर देखा और बोली, पीपल पथवारी तो बड़ी दोपड़ पिटी है, इसको तो धन दिया और मुझको कीड़ा मकोड़ा दिया। तब सब कोई बोलने लगे, बहू तो सत की भूखी सींची थी, तू धन की भूखी है। पथवारी माता, जैसा बहू को दिया वैसा सबको दियो, जैसा सास को दिया वैसा किसी को मत दियो। बोलो पथवारी माता की जय। जी की कहानी। एक नगर में एक साहूकार रहता था। उसकी एक लड़की थी। उसने देखा कि लक्ष्मी जी उसी पीपल में से निकला करती थी। एक दिन लक्ष्मी जी उस साहूकार की लड़की से बोली कि मैं तुझ पर बहुत प्रसन्न हूँ, इसलिए तू मेरी सहेली बन जा। लड़की बोली, क्षमा कीजिए, मैं अपने माता पिता से पूछ कर बताऊंगी। इसके बाद वह अपने माता पिता की आज्ञा पाकर श्री लक्ष्मी जी की सहेली बन गई। श्री लक्ष्मी जी उससे बड़ा प्रेम करती थी। एक दिन लक्ष्मी जी ने उस लड़की को भोजन का निमंत्रण दिया। जब लड़की भोजन करने के लिए आई तो लक्ष्मी जी ने उसे सोने चांदी के बर्तनों में खाना खिलाया, सोने की चौकी पर बैठाया और उसे बहुमूल्य वस्त्र ओढ़ने को दिया। इसके बाद लक्ष्मी जी ने कहा कि मैं भी कल तुम्हारे यहाँ जीमने को आऊंगी। लड़की ने स्वीकार कर लिया और अपने माता पिता से सब हाल कहकर सुनाया। तो यह सुनकर उसके माता पिता खुश हुए, परंतु लड़की उदास होकर बैठ गई। कारण पूछने पर उसने अपने माता पिता को बताया कि लक्ष्मी जी का वैभव बहुत बड़ा है, मैं उन्हें कैसे संतुष्ट कर सकूंगी। उसके पिता ने कहा कि बेटी, गोबर से जमीन को लीपकर जैसा भी बन पाए रूखा सूखा श्रद्धा और प्रेम से खिला देना। यह बात कहने पिता कहने भी न पाए कि सहसा एक चील मंडराती हुई आई और किसी रानी का नौलखा हार वहां डाल गई। यह देखकर साहूकार की लड़की बहुत प्रसन्न हो गई। उसने उस हार को थाली में डालकर अच्छे से ढक दिया। तब तक श्री गणेश जी और महालक्ष्मी जी वहां आ गए। लक्ष्मी जी ने उन्हें सोने की चौकी पर बैठने को कहा।
इस पर श्री महालक्ष्मी ने कहा कि इस पर तो राजा रानी बैठते हैं, हम कैसे बैठेंगे। बहुत आग्रह करने पर महालक्ष्मी जी और गणेश जी ने बड़े प्रेम से भोजन किया। लक्ष्मी और गणेश जी के घर में आने से साहूकार का घर सुख संपत्ति से भर गया। हे लक्ष्मी माता, उसी प्रकार सभी घरों में सुख और संपत्ति देना जैसे आपने लक्ष्मी जी की सहेली के घर में दिया। बोलिए लक्ष्मी माता की जय। राई दामोदर जी की कहानी। दो माँ बेटियां थी। बेटी का नाम राई था। वह बहुत सुंदर व सुशील थी। भगवान कृष्ण की पक्की भक्ति। एक बार भगवान कृष्ण उसकी परीक्षा लेने हेतु बांसुरियां बेचने वाले बनकर आए और आवाज देने लगे। राई अपनी माँ से बोली, मुझे भी बांसुरियां चाहिए। माँ बोली, मैं पैसे कहाँ से लाऊं, बाजरी है वो ले जा। बाजरी के भगवान ने फूंक मारी तो फूस करके उड़ गई और राई की आंख में चली गई। राई जोर जोर से रोने लगी। भगवान वहां से अंतर्ध्यान हो गए। वैद्य का रूप धारण करके वहां आ गए और आवाज देने लगे। राई की माँ बाहर आई और बोली, वैद्य जी, मेरी बेटी की आंख में फूस गिर गया है, इसे निकाल दो। भगवान बोले, अगर मैं फूस निकालूं तो उसका विवाह मेरे साथ करना पड़ेगा। राई की माँ तैयार हो गई, सगाई कर दी। कार्तिक शुक्ल पक्ष की ग्यारस के दिन विवाह निश्चित किया गया। माँ सोचने लगी, बेटी को क्या दूं। सोने की दुकान पर जाकर बोली, मेरी राई के लिए लौंग व बिछिया कर दे। सुनार बोला, मुझे समय नहीं है, मैं तो कृष्ण भगवान के गहने गढ़ रहा हूँ। हलवाई वे बनिया, वो जहां भी गई उसको यही जवाब मिला। माँ तो घर आ गई, अब क्या करे। वो घर आई, झोपड़ी महल में बदल गई, आनंद हो गया। ठाठ से विवाह की तैयारियां होने लगी। भगवान बारात लेकर आए। माँ ने खूब ठाठ से राई का विवाह भगवान कृष्ण के साथ कर दिया। भगवान राई को लेकर द्वारिका गए तो राई के महल में ही रहने लगे। दूसरी रानियां चिढ़ने लगी। सावन में राई पीहर गई। भगवान ने सोचा राई के तीज भेजूं। सात जरी के बेस पे पांच सोने के पचेटे रख दिए। दो हंसों को बुलाया। वे बोले, सीधे राई के पीहर जाना, कहीं मत रुकना। राधा रुक्मणी को पता चला तो उन्होंने हंसों को अपने महल में बुलाने को बुलाकर कहा, थोड़े मोती चुग लो। हंस आ गए, मोती चुगने लगे। राधा रुक्मणी ने सारा सामान निकाल लिया और उसमें फटे पुराने कपड़े और पांच कांटे बांध दिए। पोटली हंसों को दे दी। हंस सामान लेके राई के पास गए। राई खुशी से नाचने लगी। जैसे ही पोटली खोली, पांचों उंगलियों में पांचों कांटे चुभ गए। राई बहुत दुखी हुई। सावन खत्म हुआ तो भगवान लेने आए। राई भगवान से बोली, भगवान आए तो राई दूर दूर जाए। भगवान ने सोचा कोई बात नहीं, राई फिर भी नहीं बोले। इतने पर भी राई भगवान को अपने महल में ही जिमाती, भोजन में दही जरूर देती। एक दिन भगवान बिल्ली बनके दही खा गए। अब राई दही कहाँ से रखे। भगवान गुजरी बनकर दही बेचने आ गए। राई नीचे जाकर बोली, थोड़ा दही दे दो। गुजरी रूपी भगवान बोले, राई तुम उदास क्यों हो? हमने सुना है आप भगवान से नाराज हैं। राई बोली, तुझे क्या मतलब है, तू जा। तू गुजरी रूपी तो गुजरी रूपी भगवान बोले, हम सहेली जैसे हैं तो मन की बात कहो, मैं किसी को नहीं कहूंगी।
राई ने सारी बात कही। सुनते ही भगवान को अचंभा हुआ और वे असली रूप में आ गए और बोले, ये कैसे हुआ? मैंने तो जरी के बेस व सोने के पचेटे भेजे थे। भगवान ने हंसों को बुलाकर पूछा, तुम कहीं रुके तो नहीं थे? हंस बोले, राधा रुक्मणी के महल में रुके थे और कहीं नहीं रुके। भगवान ने राधा रुक्मणी को बुलाया और पूछा, आपने ऐसा क्यों किया? वे बोली, आप हमारे महल नहीं पधारे, इसलिए हमने ऐसा किया। भगवान बोले, आप हमको प्रेम से बुलाते तो हम जरूर आते। फिर भगवान बोले, कार्तिक का महीना राई को दूंगा, पांच दिन पंचतीर्थी राधा रुक्मण को, वे ग्यारह सत्यभामा को दूंगा। भगवान ने सबको मान दिया। हे भगवान, राधा रुक्मणी राई को मान दिया, वैसे सबको देना। घटती को पूरी कर जो, पूरी का प्राण छोड़ जो, भूल चूक माफ करना। बोलो कार्तिक ठाकुर राई दामोदर महाराज की जय। धरती माता की कहानी। एक माँ थी, उसके एक बेटी व एक बेटा, दोनों छोटे छोटे थे। माँ गरीब थी, वह मजदूरी करके अपना गुजारा चलाती थी। धीरे धीरे बच्चे बड़े होने लगे। बेटी शादी के योग्य हो गई, माँ बूढ़ी हो गई। माँ ने बेटे से कहा, बेटा तेरी बहन बड़ी हो गई है, अतः तुम्हारे जैसा घर वर देखकर इसकी शादी कर दो। ऐसा कहकर माँ तो कुछ दिनों बाद मर गई। भाई गांव-गांव घूमा, लेकिन बहन के लिए कोई योग्य वर नहीं मिला। वह घूम घूम कर थक गया। बैठे बैठे उसने सोचा कि मैं ही इससे शादी कर लेता हूँ। ऐसा सोचकर वो चुनरी और सामान लाने गया। बहन ने कहा, यह सब सामान क्यों लाया है भाई? भाई बोला, तेरी शादी है। मोहल्ले वालों ने बहन से कहा कि तुम्हारा भाई ही तुमसे शादी कर रहा है। बहन ने भाई से पूछा, मेरी शादी किससे कर रहे हो? भाई कुछ नहीं बोला तो बहन समझ गई। उसने एक लोटा लिया, चुनरी ली और चप्पल पहनकर जंगल में रवाना हुई। गाय के ग्वालों ने पूछा, वन में क्यों जा रही हो? वह कुछ नहीं बोली। वन में जाकर धरती माँ को पुकारने लगी। बोली, हे माँ, तू ही मेरी लाज रखना, नहीं तो अन्याय हो जाएगा। मैं क्या करूं? मुझे अपनी गोद में ले लो, नहीं तो यहाँ पर मर जाऊंगी। धरती माँ फटी तो बहन ने एक तरफ लोटा, एक तरफ चुनरी और चप्पल रख दिए और वह धरती में जाने लगी। इतने में दौड़ता हुआ भाई वन में आया और ग्वाले से पूछा कि उसकी बहन किस तरफ गई है। ग्वालों ने कहा, तेरी बहन उधर गई है। वह बहन बहन पुकारता हुआ दौड़ा तो बहन धरती माँ के अंदर समा रही थी। थोड़े बाल बाहर दिख रहे थे। उसने बहन के बाल मुट्ठी में पकड़े और रोने लगा, बहन तू सत के लिए धरती माँ की गोद में समा गई, मेरी बुद्धि भ्रष्ट हो गई थी। माँ का वचन निभाने के लिए मेरे जैसा कोई वर नहीं मिला, इसलिए ऐसा विचार आया। पर धरती माँ ने सत्य के लिए बेटी को अपने में समा लिया। जो बाल बाहर थे वो दोब बन गई। इसलिए औरतें कहानी सुनती हैं और लोटा, चप्पल, चुंडी और एक बर्तन में हरे मूंग, एक लड्डू कुंवारी कन्या को देंगी, उसको धरती माता सुखी रखेंगी। तो जैसे धरती माता ने बहन का सत रखा, वैसे सब कोई का सत रखना। बोलो धरती माता की जय।
सूरज भगवान की कहानी। सूरज भगवान रोज उठते और जग में प्रकाश देने चले जाते। एक दिन भगवान को लगा कि राणा दे सूखती चली जा रही हैं, तो राणा दे से पूछा कि तुम्हारे मन में क्या है? राणा दे बोली, मेरे मन में खीर खांड के भोजन की इच्छा है। भगवान बोले, मांगा भी तो क्या मांगा, ये तो हम रोज ही खाते हैं। राणा दे बोली, भगवान आप खीर खांड के भोजन जीमते हो, मैं तो खट्टी राब जीमती हूँ। भगवान बोले, राणा दे तुम झूठ बोलती हो, एक जैसा भोजन मेरी माँ हमको देती है। राणा दे बोली, सुबह आप मेरी थाली लेना, मुझे आपकी थाली देना। दूसरे दिन जीमते समय भगवान ने पानी के गिलास को टक्कर देकर गिरा दिया। माता जी बोली, तुम उठो, तुम मत उठो, मैं दूसरा गिलास भर देती हूँ। माता जी गए, इतने में भगवान ने थालियां बदल दी। राणा दे ने तो जल्दी ही खीर खांड के जी भोजन कर लिए, पर सूरज भगवान को खट्टी राब भाई नहीं और थाली पर बैठे रहे। माता जी बोले, आज इतनी देर क्यों लगी? भगवान बोले, आज तो खीर खांड खट्टी लग रही है। माता जी बोले, राणा दे की थाली आपने क्यों ली? भगवान कहने लगे, माँ अपने घर में आप दो जने और मैं जिसमें भी दो भात, मैं नियम पालन वाला और मेरे ही घर में ऐसा होता है तो दुनिया में क्या होता होगा। घर में सबका खाना एक जैसा बनाओ। वहां से वो कुम्हार के गए और बोले, दो पेट की हांडी किस कुम्हार ने बनाई? रतन कुमार को लगा आज तो भगवान आए हैं, माँ जी तो एक टका देती थी, ये दो टका देंगे। और कुम्हार बोला, मैंने बनाई। भगवान बोले, आज के बाद दो पेट की हांडी के बनाए तो तेरे सहस्त्र पेट कर दूंगा। कुम्हार बोला, मेरा तो एक पेट भरना मुश्किल है, सहस्त्र हो गए तो मैं क्या करूंगा, मैं अब दो पेट की हांडी कभी नहीं बनाऊंगा। इस तरह सूरज भगवान ने दुभात मिटाई। इस प्रकार घर में एक ही प्रकार का भोजन सब लोगों के लिए बनना चाहिए। घर गृहस्थी में कोई भी दुभात नहीं होना चाहिए। बोलिए सूर्य नारायण भगवान की जय। आठों वारों की कहानी। एक माँ बेटे थे। माँ गंगा जी नहाने गई तो बहू से कह गई, मेरे बेटे को सुबह रोटी दे देना। उसने कहा, अच्छा माँ जी दे दूंगी। सुबह बेटा बोला, माँ माँ रोटी दे, माँ माँ रोटी दे। बहू बोली, ना माँ है ना रोटी है, कमा कर लाओगे तो रोटी दूंगी। वह बोला, भगवान मैं तो कमाना नहीं जानता, लेकिन बहू नहीं मानी। उसने कहा, अच्छा तो चार रोटी आम का अचार दे दो। बहू ने रोटी बनाकर दे दी। वह रोटी लेकर कुएं की पाल पर जाकर बैठ गया और कहने लगा, राम कमाना ना जानूं। भगवान ब्राह्मण का भेष बनाकर आए और बोले, ऐसे उदास क्यों बैठे हो? वह बोला, मेरी पत्नी ने कहा है कि कमाकर लाओगे तो रोटी मिलेगी, पर मैं तो कमाना नहीं जानता। हाँ, पर मैं आठों वारों का नेम जानता हूँ, जिससे तेरे अटूट भंडार हो जाएंगे। चावल के दाने पानी की घंटी ले लो, ढके बर्तन को उघाड़ो, औंधों को सीधा करो। उसने कही, उसने सुनी। इतवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, आठों वारों का आसरा भरियो, पीहर भरियो, सासरा भरियो, अटूट भंडार होते चले गए। घर पहुंचा, बीवी बोली, क्या लाए हो? उसने कहा, आठों वारों का नेम लाया हूँ।
बीवी ने सोचा, चलो कुछ तो लाया है, चावल के दाने और पानी की घंटी ले लो, औंधों को सीधा करो, ढकों को उघाड़ो। उसने कही, उसने सुनी। इतवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, आठ वारों का आसरा भरियो, पीहर सासरा अटूट भंडार होते चले गए। बहू से बोला, मैं बेटी के घर जा रहा हूँ। फटे से कपड़े पहनकर बेटी के घर गया। बच्चे बोले, नाना जी आए हैं। नाना आए। बेटी बोली, कैसे भेष में आए हैं? बच्चे बोले, मैले भेष में आए हैं। आए क्या हैं, दो दिन की रोटी तोड़ने आए हैं। सच है, गरीबी सब कुछ कहला देती है। बेटी से कहा, बेटी मेरी आठों वारों की कहानी सुन ले। उसने कहा, पिताजी मेरा मुंह झूठा है। उसके पिता भूखे ही सो गए। अगले दिन बेटी को तरस आया। बेटी बोली, पिताजी आओ आपकी कहानी सुनाओ। पिताजी ने कहा, चावल के दाने लाओ, पानी की घंटी लाओ, ढके को उघाड़ो, औंधों को सीधा करो। उसने कही, उसने सुनी। इतवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, आठों वारों का आसरा भरियो, पीहर और सासरा भरियो, अटूट धन के भंडार होते चले गए। बेटी भर भर के बोइये बांटने लगी। पड़ोसन ने कहा, तुम तो कह रही थी मेरा बापू कुछ नहीं लाया, फिर ये भर भर के बोइये कैसे बांट रही हो? मेरे बापू तो खाली हाथ ही आए थे, ये तो आठों वारों की कहानी का फल है। फिर तो अपने बापू से हमको भी कहानी सुनवा दे। उसने पिताजी से कहा। वे बोले, आज तो मेरा मुंह झूठा है, कल सुना दूंगा। अगले दिन उसके पिताजी ने पड़ोसन को आठों वारों की कहानी सुनाई। उसके भी खूब अटूट भंडार हो गए। जैसी उस ब्राह्मण के आठों वारों की कहानी टूटी, वैसी सबके टूटे। गंगा जमुना की कहानी। एक गंगा थी, एक जमुना थी। दोनों बहनें एक साहूकार के खेत में से जा रही थी। जमुना ने बारह दाने जौ के खेत में से तोड़ लिए। गंगा बोली, बहन ये तो चोरी हो गई, तुझे तो पाप लग गया। जमुना बोली, अब यह पाप कैसे उतरेगा? गंगा बोली, बारह बरस साहूकार के यहाँ नौकरी करने से उतरेगा। जमुना साहूकार के यहाँ गई और बोली, मुझे नौकरी पर रख लो, चार काम छोड़कर मैं तुम्हारे सारे काम करूंगी। एक तो जूठे बर्तन नहीं धोऊंगी, झाड़ू नहीं लगाऊंगी, सेज नहीं बिछाऊंगी और दिया नहीं चासूंगी। साहूकार ने उसे नौकरी पर रख लिया। बारह बरस बाद कुंभ का मेला आया। साहूकार साहूकारनी मेले में जाने लगे तो जमुना ने उन्हें एक सोने का टका दिया और बोली, ये मेरी बहन गंगा मिलेगी, उसको यह टका दे देना और कह देना तेरी बहन जमुना ने भेजा है। तो वह हाथ पसार कर गोरी गोरी बेइया में हरी हरी चूड़ियां पहनकर ले लेगी। वे लोग वहां जाकर सोने का टका देने लगे तो गंगा ने गोरी गोरी बाइयों में हरी हरी चूड़ियां पहनकर हाथ पसार कर ले लिया और बोली, मेरी बहन जमुना से कह देना कि अब तेरे बारह वर्ष पूरे हो गए हैं, अब आ जाए। साहूकार साहूकारनी घर आए। वे जमुना से बोले, तेरी बहन कह रही थी कि तेरे बारह वर्ष पूरे हो गए, तू आ जा। यह सुनते ही जमुना सहस्त्र धारा होकर बहने लगी। साहूकार साहूकारनी को जब ये पता लगा तो वे बोले, अब हमारा पाप कैसे उतरेगा? उधर जमुना गंगा के पास गई तो गंगा ने जमुना से पूछा, तू क्या बोलकर आई है? वह बोली, मैं तो कुछ नहीं बोलकर आई। तो गंगा बोली, पहले उनको धीरज बंधा कर आ, नहीं तो उनके संतोष कैसे होगा?
जमुना दोनों के सपने में आई, बोली, तुम उदास क्यों हो? मैंने तुम्हारे खेत में से बारह दाने गेहूं के तोड़ लिए थे, इसलिए मुझे दोष लग गया। तुम्हारे बारह साल काम करने से मेरा दोष उतर गया है। तुम उठो, तुम्हारे कोई दोष नहीं लगाया, तुम्हारे खूब धन लक्ष्मी हो जाएगी और तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी। हे गंगा जमुना माता, जैसे साहूकार साहूकारनी का किया वैसे सबका भला करना। बोलो गंगा जमुना माता की जय। लपसी तपसी की कहानी। एक लपसी था, एक तपसी था। तपसी तो भगवान की तपस्या करता था। लपसी रोजाना सवा सेर का हलवा बनाकर भगवान को भोग लगाकर टाली हिलाकर जीम लेता। एक दिन दोनों में झगड़ा हो गया। लपसी बोला मैं बड़ा, तपसी बोला मैं बड़ा, मैं बड़ा क्योंकि मैं भगवान की तपस्या करता हूँ। नारद जी बोले कि तुम्हारा फैसला मैं करूँगा। दूसरे दिन तपसी नहाकर आने लगा तो नारद जी ने सवा करोड़ का मुंदड़ा तपसी के आगे गिरा दिया। इतने में नारद जी आए और दोनों को अपने पास बिठाया। दोनों पूछने लगे कौन बड़ा है? नारद जी ने तपसी से कहा अपना पांव हटा। पांव हटाते ही मुंदड़ा निकला। तब नारद जी बोले मुंदड़ा चुराने से तेरी तपस्या भंग हो गई है, इसलिए लपसी बड़ा है। तपसी कहने लगा मुझे मेरी तपस्या का फल कैसे मिलेगा? नारद जी बोले तेरी तपस्या का फल कार्तिक नहाने वाली देगी। सब कहानी कहकर तेरी कहानी नहीं कहेगी तो कार्तिक का फल तुझे मिलेगा। धोती देकर अंगोछा नहीं देगी, सीधा देकर दक्षिणा नहीं देगी, ब्राह्मण जिमाकर दक्षिणा नहीं देगी, दीवा चासकर हाथ नहीं जोड़ेगी तो सारा पुण्य तेरा होगा। कपड़ा देकर बटन न लगावे, धाइने हाथ में नाड़ा बांधे तो सबका फल तुम्हें हो जाएगा। इतना कहकर नारद जी अंतर्ध्यान हो गए। हे भगवान, जैसा फल लपसी तपसी को भगवान ने दिया वैसा सबको देना। तेरे की कहानी। एक जाट था, एक भाट था, दोनों दोस्त थे। जाट का चला बहन के घर और बाट का चला सासरे। रास्ते में कुएं की पाल पर दोनों बैठ गए। जाट का बोला नगर बसेरा कर ले। भाट का बोला मैं तो सासरे जा रहा हूँ, खूब खातिर होगी सो तू कर ले। जाट ने कुएं की पाल पर बैठकर पानी की घंटी और चावल का दाना लेकर नगर बसेरा किया और बोला नगर बसेरा जो करे सोमल सोमल मल धावे पाव, ताता मांडा लापसी तापसी देगी मेरी माँ, डालू पानी हो जाएगी झट से निकल जाए मेरा जी। कर करा के चल पड़ा। जाट के की बहन ने बूरा और चावल जिमाकर खूब बातचीत की। भाट का पहुंचा तो सासरे में आग लग गई। आग बुझाते बुझाते राख उठाते उठाते हाथ भी काले, मुंह भी काला, रोटी न पानी। पड़ोसन आई, बोली जमाई आया है उसकी भी पूछ कर लो। सास बोली क्या करूं, मेरा तो सब कुछ जल गया है। पड़ोसन ने एक रोटी और छाछ ला कर दी, उसने खा ली। शाम को दोनों फिर मिले। दोनों बोले कहो क्या बात है। भाट का बोला मेरी ससुराल में तो आग लग गई, बुझाते बुझाते हाथ भी काले हो गए और मुंह भी काला, रोटी ना पानी। जाट का बोला मेरी तो खूब खातिर हुई, मैंने कही थी ना नगर बसेरा कर ले। बोला आ अब कर ले। भाट बोला अब भी ना करूं, तेरी तो मौसी है, पता नहीं रोटी दे या ना दे, मेरी तो माँ है, दही की छूछली चूरमे के लाडू धरे पावेंगे। भाट ने कहा भाट ने नहीं किया। जाट ने नगर बसेरा कर लिया और बोला, नगर बसेरा जो करे सो मलमल धोवे पाव, ताता मांडा ताप सी देगी मेरी माँ, डालो पानी हो जाएगी, झट से निकल जाए मेरा जी, कर करा के चल पड़ा। घर पहुंचते ही जाट की मौसी ने बहुत लाड़चाव किया। भाट का घर गया तो उसकी भैंस खो गई। बाप एक लाठी धरे एक उठावे। बोला, ससुराल गया तो आग लगा दी, यहाँ आया तो भैंस खो दी। पहले भैंस खोज कर ला तब रोटी पानी मिलेगा। सारा दिन हो गया ढूंढने ढूंढते पर भैंस नहीं मिली। बाजार में फिर दोनों मिले तो जाट ने पूछा, क्या खबर है? भाट बोला, आते ही मेरे बाप की भैंस खो गई, सारा दिन हो गया ढूंढ रहा हूँ, रोटियों का ठिकाना नहीं। जाट बोला, मैंने पहले ही कहा था नगर बसेरा कर ले। भाट बोला, अगर तेरे नगर बसेरे में इतना गुण है तो अब कर ले। दोनों नगर बसेरा करने लगे। नगर बसेरा जो करे सो मलमल धोवे पाव, ताता मांडा ताप सी देगी मेरी माँ, डालू पानी हो जाएगी, झट से निकल जाए मेरा जी। उन्होंने नगर बसेरा कर लिया। आगे चला तो रास्ते में भैंस मिल गई, लेकिन घर आया तो माँ बोली, लड़के को आते ही निकाल दिया, सारा दिन हो गया भूखा मरता है। उसको खूब अच्छी तरह जिमाया। उन्होंने सारी नगरी में ढिंडोरा पिटवा दिया कि सब कोई कार्तिक में और पीहर व सासरे में आते जाते नगर बसेरा करें। तारा भोजन की कहानी। एक राजा की लड़की तारा भोजन करती थी। उसने अपने पिताजी से कहा, पिताजी मुझे नौ लाख तारे बनवा दो, मैं दान करूंगी। राजा ने सुनार को बुलाया और कहा, मेरी बेटी तारा भोजन करती है, तुम नौ लाख तारे बना दो। सुनार सोच में पड़ गया। सुनारी ने पूछा, तुम उदास क्यों रहते हो? उसने कहा, राजा ने नौ लाख तारे बनाने के लिए कहा है, मैं कैसे बनाऊं, मुझे तारे बनाने नहीं आते। सुनारी ने कहा, इसमें परेशान होने की क्या बात है, गोल सा पतरा काट कर छोटे छोटे गोल गोल टुकड़े काट देना, तारे बन जाएंगे, उसे राजा ले जाएगा। सुनार ने ऐसा ही किया। राजा आया और तारे ले गया। राजा की लड़की ने नौ लाख तारे और बहुत सा दान दिया। भगवान का सिंहासन डोलने लगा। भगवान ने कहा, देखो मेरे नेम नेम व्रत पर कौन है। तीन कूट देखा तो कोई नहीं था। चौथे कूट देखा तो राजा की लड़की तारा भोजन कर रही है। भगवान ने कहा, उसे ले आओ, उसने व्रत किए हैं। भगवान के दूतों ने कहा, चलो तुम्हें भगवान ने बुलाया है। उसने कहा, मैं ऐसे नहीं जाऊंगी, मैं तो सारी प्रजा को, उस सुनार को जिसने मेरे तारे बनाए, जिसने मेरी कहानी सुनी, सबको लेकर जाऊंगी। दूत उसके लिए बड़ा विमान लाए और कहा, चलो। वह कहने लगी, हाँ अब मैं चलूंगी। सब विमान में बैठकर जाने लगे। रास्ते में उसे अभिमान हो गया। बोली, अगर मैं तारा भोजन व्रत नहीं करती तो सबको स्वर्ग कैसे मिलता। दूत ने उसे वहीं से नीचे उतार दिया और कहा, तुम्हें अभिमान हो गया है। दूत भगवान के पास पहुंचे तो भगवान ने कहा, इन सब में तारा भोजन व्रत करने वाली कौन सी है? वे बोले, उसने अभिमान किया इसलिए हम उसे छोड़ आए। भगवान बोले, नहीं नहीं, उसे लेकर आओ, उसने सात बार क्षमा मांग ली है। जैसे राजा की लड़की को स्वर्ग लोक मिला वैसे सबको स्वर्ग लोक देना। बोलो कार्तिक ठाकुर कार्तिक ठाकुर राई दामोदर महाराज की जय।
नितनेम बाबा सीता माता की कहानी। राम आए, लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, नितनेम का नेम लाए। आओ राम, बैठो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध बताशा पियो राम, सूत के पलका पोटो राम, शॉल दुशाला ओढ़ो राम, राम संवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे। सीता माता ये कहानी कहा करती थी और श्री राम जी रोज सुना करते थे। एक दिन भगवान राम को किसी काम से बाहर जाना पड़ गया। माता कहने लगी, भगवान मेरा तो बारह वर्ष का नित नेम है, मैं अपनी कहानी किसे सुनाऊंगी? भगवान बोले, ऐसा करियो, कुएं की पाल पर जाकर बैठ जाना, औरतें पानी भरने आएंगी, तेरी कहानी सुन लेंगी। वो बोली, अच्छा। सीता माता जाकर कुएं पर बैठ गई। एक बहू आई, उसने रेशम जरी की साड़ी पहन रखी थी और सोने का घड़ा ले रखा था। सीता माता बोली, बहन मेरा बारह बरस का नितनेम सुन ले। बहू बोली, मैं तेरा बारह बरस का नितनेम नहीं सुनूंगी, मुझे देर हो जाएगी, घर में सास लड़ेगी, कहानी नहीं सुनी। घर आई तो रेशम जड़ी की साड़ी फट गई, सोने का घड़ा मिट्टी का हो गया। सासू बोली, बहू किसका दोष सिर ले आई है? बहू बोली, सासू जी दोष क्या लाई, कुएं पर एक औरत बैठी थी, वह कह रही थी मेरी कहानी सुन ले, मैंने नहीं सुनी तो ऐसा हो गया। अगले दिन सास वही साड़ी पहनकर वही घड़ा ले गई। सीता माता बैठी हुई मिली और बोली, बहन मेरी कहानी सुन ले। सासू माँ बोली, कहानी एक बार छोड़ चार बार सुनूं। राम आए लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, नित नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, तपी रसोई जीमो राम, माखन मिश्री खाओ राम, सूत के पलका पोटो राम, शॉल दिशौला ओढ़ो राम, जब बोलूं जब राम ही राम, राम संवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे, श्री राम जय राम जय जय राम। वह बोली, बहन कहानी तो बहुत अच्छी लगी। घर गई, रेशम जरी की साड़ी वापस सोने की हो गई, सोने का घड़ा हो गया। बहू कहने लगी, सासू जी तुम कैसे कर आई? बहू तू दोष लगा आई थी तो मैं दोष उतार आई। ऐसी वह कौन थी? सास बोली, वह सीता माता थी, पुराने से नया कर देती हैं, खाली घर के भंडार भर देती हैं, लक्ष्मी जी का वास कर देती हैं और जो कुछ इच्छा हो उसे पूरा कर देती हैं। अच्छा सासू जी, ऐसी कहानी मुझे भी सुना दो। ले बहू तू भी सुन ले, फिर से ही कहना है। राम आए लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए। बहू कहने लगी, सासू जी कहानी तो बहुत अच्छी लगी। सासू बोली, बहू रोज कह लिया करेंगे। अब सासू और बहू नहाती, पूजा पाठ करती और रोज नितनेम बाबा की सीता माता की कहानी कहती। एक दिन उनकी पड़ोसन आई, बहन जरा आग दे दे। वह कहने लगी, अभी हमने आग नहीं जलाई। वह बोली, तुम चार बजे से उठकर क्या कर रही हो? हम नहाए धोए पूजा पाठ करी और सीता माता की कहानी कही। वह बोली, इससे क्या होता है?
बोली, सीता माता की कहानी कहने से अटूट भंडार भरते हैं, सारे कार्य सिद्ध हो जाते हैं। पड़ोसन बोली, बहन ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दे। वह बोली, ले भाई तू भी सुन ले। फिर वही कहना, राम आए लक्ष्मण आए देश के पुजारी आए। वह कहानी कहने लगी, पड़ोसन सुनने लगी। कहानी सुनने के बाद वह बोली, बहन कहानी तो मुझे बहुत अच्छी लगी। अब वह पड़ोसन भी नितनेम सीता माता की कहानी कहने लगी। सीता माता ने उसके भी भंडार भर दिए। हे मेरी सीता माता, जैसे उन सबके भंडार भरे वैसे भी हमारे भी भरियो। कहानी कहते की सुनते की हुंकारा भरते की सभी की मनोकामना पूरी करियो। लक्ष्मी का वास हो, अन्नपूर्णा का वास हो। बोलो सीता माता की जय। इल्ली घुन की kartik ki kahani. एक इल्ली और घुन था। इल्ली बोली, आओ घुन कार्तिक नहाए। तो घुन बोला, तू ही नहा ले, मैं तो नहीं नहाऊंगा। बाद में इल्ली तो राजा की लड़की के पल्ले लगकर चली गई। वह कार्तिक नहाती रही और घुन नहीं नहाया। कार्तिक उतरते ही वे दोनों मर गए। बाद में इल्ली ने कार्तिक नहाने के कारण राजा के घर जन्म लिया और घुन और घुन जो था वो राजा के घर गधा बन गया। राजा ने बेटी का विवाह का सावा निकलवाया। बेटी ससुराल जाने के लिए विदा होने लगी तो बेटी की बैलगाड़ी रुक गई। राजा रानी बोले कि बैलगाड़ी क्यों रुक गई? बेटी तुझे जो चाहिए मांग ले। वह लड़की बोली कि वह गधा मुझे चाहिए। तो वह बोले, यह क्या मांगा, यह मत ले जा, चाहे और धन दौलत ले जा। परंतु वह नहीं मानी और कहा, मुझे तो यही गधा चाहिए। तो वह गधा रथ के साथ बांध दिया गया। जब गधे को साथ बांध दिया तो वह फुदक फुदक कर भागने लगा। लड़की महल में जाने लगी तो उसे सीढ़ी के नीचे बांध दिया। जब सीढ़ी उतरने लगी तो गधे ने कहा कि लड़की थोड़ा पानी पिला दो। तब लड़की ने कहा, मैंने पहले ही कहा था कि आ कार्तिक नहा ले, तब तूने कहा था कि मैं तो बाजरा खाऊंगा और ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। उनकी आपस की यह बात दौरानी जेठानी ने सुन ली और देवर को सिखा दिया कि तुम क्या जादूगरनी लाए हो जो जानवरों से बातें करती है। तो वह बोला कि कानों सुनी नहीं मानता, आंखों देखकर मांगूंगा। दूसरे दिन वह छुप कर बैठ गया और देखा कि रानी महल से नीचे उतरी तो गधा फिर वही बात बोला और रानी ने जवाब भी वही दिया। अब राजकुमार बोला कि रानी तू जानवर से क्यों बात कर रही थी, तू बता दे नहीं तो तलवार से मारूंगा। रानी ने कहा कि औरत का भेद मत पूछो। तब राजा ने कहा कि मैं तेरा पूरा भेद लूंगा। रानी ने कहा कि पिछले जन्म में मैं तो इल्ली थी और वह घुन था। तब मैंने कहा कि आ घुन कार्तिक नहा ले, तो यह नहाया नहीं, जिससे यह गधा बन गया। और मैं रानी के पल्ले से लगकर कार्तिक नहाई तो मैंने राजा के घर में जन्म लिया। यह बात सुनकर राजा ने कहा कि कार्तिक में नहाने का क्या फल है? तो रानी ने कहा कि कार्तिक नहाने से मैं आपके घर में राजपाट कर रही हूँ। तब राजा ने कहा कि इतना फल है तो हम दोनों अब जोड़े से नहाएंगे और बहुत दान पुण्य करेंगे, जिससे आगे हमें और ज़्यादा सुख मिलेगा। दोनों जने कार्तिक नहाने लगे तो राजा के घर में बहुत धन संपत्ति हो गई। हे कार्तिक महाराज, जैसा इल्ली को सुख दिया वैसा सबको देना। बोलिए श्री कार्तिक ठाकुर की जय।
पंच भीखू की कहानी, पंच तीर्थी। एक साहूकार के बेटे की बहू थी। कार्तिक के महीने में सुबह जल्दी उठकर गंगा जी नहाने जाती थी। वह पराये पुरुष का मुंह नहीं देखती थी। राजा का लड़का भी गंगा जी नहाने जाता था। राजा का लड़का कहता कि मैं सुबह नहाता हूँ, मेरे से पहले कोई भी नहीं नहाता। जब पांच दिन कार्तिक के बीत गए तो उस दिन साहूकार के बेटे की बहू नहाकर जा रही थी और राजा का बेटा आ रहा था। शोर सुनकर जल्दी से वह जाने लगी, जिससे अपनी मोती की माला वहीं पर भूल गई। तब राजा के बेटे ने वह मोती की माला देखी तो देखकर कहा कि यह माला इतनी सुंदर है तो पहनने वाली कितनी सुंदर होगी। बाद में सारी नगरी में ढिंडोरा पिटवा दिया कि जिसकी यह माला है वह मेरे पास पांच रात आएगी, तब मैं उसकी यह माला दे दूंगा। और खुद वहां तोते का पिंजरा टांग कर बैठ गया। सुबह साहूकार की बहू आई तो पहली पैड़ी पर पांव रखा और बोली कि अगर मेरे में सत है तो इसे नींद आ जाए, और उसे नींद आ गई और वह नहाकर चली गई। राजा का बेटा उठकर बैठ गया और तोते से पूछा कि क्या वह आई थी? तो तोते ने कहा आई थी। वह कैसी थी? तब तोता बोला आभा जैसी बिजली, गुलाब जैसा रंग। राजकुमार ने कहा कि आज तो मैं उंगली चीर कर लेट जाऊंगा, फिर मुझे नींद नहीं आएगी। दूसरे दिन वह उंगली चीर कर बैठ गया। जब वह आई तो भगवान से प्रार्थना करने लगी। राजकुमार को नींद आ गई और वह नहाकर चली गई। तब उसने उठकर तोते से पूछा तो तोते ने सारी बात बता दी। तब राजकुमार बोला मैं आंखों में मिर्ची डालकर बैठूंगा, और रात को मिर्ची डालकर बैठ गया और वह आई और चली गई। राजकुमार ने तोते से पूछा कि आई थी? उसने कहा, फिर उसने कहा आज तो बिना बिस्तर के बैठूंगा, और वह रात को बिना बिस्तर के बैठ गया। जब वह नहाने आई तो भगवान से वही बात कहने लगी तो भगवान राजकुमार को नींद आ गई। वह जब नहाकर जाने लगा तो आंख बंद करके चली गई। राजकुमार राजकुमार ने उठकर देखा तो वह नहाकर चली गई थी। वह बोला कि आज तो मैं आग की अंगीठी रख बैठूंगा जिससे नींद नहीं आएगी, और वह अंगूठी अंगीठी रखकर बैठ गया। साहूकार की बहू ने भगवान से कहा कि चार रात तो निकाल दी, आज की रात और निकाल दें। भगवान ने उसका सत रखा और उसे नींद आ गई। जब वह नहाकर जाने लगी तो वह तोते से बोली कि पापी से कह देना कि तेरी पांच रात पूरी हो गई हैं, इसलिए मेरी मोतियों की माला मेरे घर भेज देना। फिर राजा ने तोते से पूछा कि वह आई थी? तो तोते ने कहा कि वह आई थी और उसने अपनी माला मंगवाई है। तब राजकुमार ने सोचा कि वह तो सच्ची थी, उसका तो भगवान ने भी सत रख लिया। थोड़े दिन बाद राजकुमार के शरीर में कोढ़ निकल गया और वह तड़पने लगा। तो राजा ने ब्राह्मण को बुलाकर पूछा कि मेरे बेटे का शरीर क्यों चल रहा है? तब ब्राह्मण ने कहा कि वह पतिव्रता स्त्री पर बुरी नज़र रखता है, इसलिए यह रोग लगा है। तब राजा ने पूछा कि अब कैसे ठीक होगा? तब ब्राह्मण ने कहा कि उस साहूकार की बहू को धर्म की बहन बना ले और उसके नहाए हुए जल से नहाए तो उसका कोढ़ ठीक हो जाएगा। राजा उसकी माला लेकर घर गया और साहूकार से कहा कि यह माला आपकी बहू की है और उसके नहाए हुए जल से मेरे बेटे को नहला दो। साहूकार ने कहा कि वह तो किसी पर पुरुष का मुंह भी नहीं देखती, इस नाली के नीचे राजकुमार को बैठा देना, जब वह नहाएगी तो ऊपर से वह पानी आ जाएगा। बाद में राजकुमार बैठ गया और नहाया तो उसकी चंदन जैसी काया हो गई। हे पंच भीखू देवता, जैसा साहूकार की बहू का सत रखा वैसा सबका रखना, जो कार्तिक नहाए उसका सत रखना। बोलो पंच भीखू देवता की जय।
धर्मराज जी की कहानी। दो सेठानियां थी, एक के घर में धन था पर वह मन से कंजूस थी। दूसरी के पास धन थोड़ा कम था पर वह मन से बहुत अमीर थी। रोज सवेरे उठती, गंगा जी स्नान करती, तुलसी माता की, बड़ की, पीपल को सींचती, भगवान के मंदिर जाके पूजा करती, धर्मराज जी की, सूरज भगवान की कहानी सुनती, भगवान के भोग लगाकर अतिथि को जिमाती, गाय कुत्ते के लिए ग्रास निकालती। दूसरी सेठानी इस धर्मात्मा को देखकर हंसती और कहती, पता नहीं दिन भर क्या करती रहती है। थोड़े समय बाद दोनों सेठानियों को भगवान का बुलावा आया। धर्मात्मा सेठानी के तो यमराज ने विमान भेजा और दूसरी को दूत मारते हुए ले गए। रास्ते में सेठानी बोली, मेरे को भूख लगी है। तो दूत बोले, किसी को कुछ दिया होगा तो मिलेगा। फिर बोली, प्यास लगी है। दूत बोले, किसी को पानी पिलाया तो मिलेगा। रास्ते में उसे कांटे चुभने लगे, गर्मी पड़ने लगी, पर दूत तो उसे घसीटते ही ले गए। अब सेठानी बहुत पछताने लगी कि सब कुछ होते हुए भी दान धर्म नहीं किया। इतने में यमराज का दरबार आया। धर्मात्मा बुढ़िया को भगवान के पास सिंहासन मिला और वह उस पर बैठी। उधर दूसरी सेठानी को तपते कुंड में डाल दिया। अब सेठानी यमराज से बोली, मुझे सवा पहर का जीवन दान दो, मैं वापस आकर दंड भोग लूंगी। यमराज बोले, ठीक है। सेठानी के शरीर में वापस प्राण डाल दिए। संसार में आते ही पंडितों को बुलाकर सेठानी ने धर्मराज जी की कथा सुनी, हर तरह से दान धर्म किया। इतने में समय पूरा हो गया। अब के बार विमान आया। सवा पहर के दान धर्म से सेठानी को स्वर्ग मिला। हे धर्मराज जी ने सेठानी पर कृपा करी। हे धर्मराज जी, जिसी आपने सेठानी पर कृपा करी वैसी सब पर करना। बोलो धर्मराज जी की जय। कहानी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को सब्सक्राइब करें। Thank you.